सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटुब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से हेलो नमस्कार दोस्तो मेरा नम रोहतास निमी और अब सभी का स्वागत हमारे यूटुब चैनल निमीजी नेटकर दोस्तो आज हम बात करने वाले हैं कम्यूकेशन बैरियर की यानि कि संचार के अंदर क्या-क्या बात है आ सकती है उनहीं के बारे में हम चर्चा करने वाले हैं और इसमें से काफी कोश्चन आज तक आये हैं और आगे भी आने की संभावना है तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना दोस्तो हमने एंटी यूजिस नैट दिसंबर 2019 एक्जाम के लिए एक पेड वर्टसप ग्रूप बनाया है इस ग्रूप में हम आपको दोस्तो सिस्टमैटिक धंग से स्टड़ी करवाएंगे इस ग्रूप में आपको हर रोस दो वीडियो मिले कर 2019 तक topic wise old paper PDF दी जाएगी और इसके साथ साथ आपको हर unit में most important repeated question की PDF दी जाएगी तो दोस्तो जल्दी से जल्दी हमारे इस ग्रूप को join कीजिए और अपनी study अच्छे से कीजिए link वीडियो description box में दिया हुआ है चली दोस्तो अब हम जानते हैं कि संचार में पर्मुक वाधाई किस किस तरह की आती है communication barrier किस तरह के होते हैं और यह काफी type के होते हैं दोस्तो यह सब ही हमें समझना जुरूरी है सबसे पहले हम यह जानते की communication barrier होता क्या है यह इसका मतलब क्या है अब देखी जब हम किसी के साथ कम्यूक AI कर रिए किसी से हम बातचीत कर रर तो उस दुराँ बीचर में कुंछ problem हो जाती जैसे कि हम मान के चलिए आप मेरी ये वीडियो देख रहा है यूटूब के उपर और इस दुरह अगर नेट चलो हो जाए वीडियो रुक रुक के चलने लगे तो उसे हम क्या कहेंगे कम्निकेशन वैरियर कहेंगे और इसी तरीके से जब हम मान के जले किसी को लैटर लेकर भेज़ते हैं औ सबसे पहले है हमारा और और चाल बाड़ है संगठन आत्मक बाधाऑ किसक्स तरह की आ सकती है और इसके अंदर मुख्ली रूप से यह一起 संगठन आकार और अगर हमारी संस्दाओ बढ़ी वोगी तो हम सबी लोगों के साथ अच्छे से कम्निकेट नहीं कर सकते यह एक इसमें प्रोग्लम होती है दूसरे करमचारियों के वीच बहुत तक दूरी अगर कोई दो करमचारियां उनके बीच में फीजिकल डिस्टेंसा वो बहुत ज्यादा दूर है यानि कि एक दिल्ली रह रहा है तो उनके बीच में थोड़ा कम्निकेट करना बहुत मुश्किल हम कह सकते हैं और एक दो व्यक्ति जो दो किलोमेटर पर रहते तो वह बहुत असानी से कम्निकेट कर सकते है जोब स्पेसलाइजेशन अब देखिए कोई बंदा हो सकता है कि मान के चलते कि संस्कृत का तो वह दोनों एक दूसरे के साथ अच्छे से कम्निकेटर नहीं कर सकते क्योंकि उनकी जो लैंग्वेज कह सकते हैं फिर जो और इस पेसलाइजेशन कह सकते हैं वह दोनों की दोनों अलग है ठीक है तो इस तरीके से काफी तरह की और जो बैरियर है वह यहां पर दिये अब देखिए फीजिकल और मेकैनिकल बेरियर किस तरह के हो सकते हैं अब देखिए इसके अंदर क्या है कि यांतरिक बाधाओ को पारस्प्रिक एवंजन संचार दोनों में सामिल किया जा सकता है यांतरिक बाधाओ के कुछ उधारण हैं जैसे रेडियो प्रशारण में बाध यानि कि जो हमारी फीजिकल और मेकेनिकल यानि कि टेकनिकल जो चीजे उनके इंदर किस तरह की बाधाई हो सकती है जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि जैसे टीवी स्क्रीन पर हम कुछ देख रहे हैं उसमें कुछ धुंदलापन आ गया तो वो क्या होगा हमरा हुचती है तो वह क्या होती है नेटवर्क प्रोब्लम हम उसे कहे सकते हैं ठीक है तो यह होता है उसके अंदर और और देखते और इसके अंदर क्या होता है और जैसे टेली फोन उपकरणों में एस्रावित आ यानि कि वह बात मैंने आपको बता दी और भी तरह की चीजिए इसके अंदर को सकती है और देखते हैं जिसे सम्मधित तनाओ जिसे कि मान के चलते हैं जब मौसम होता है तो भी हमारा जो है कम्यूकेशन खराब होने लग जाता है तीवी खराब चलने लगता है और एंट्नेट पर खराब हो खराब होता तो भी जो संचारा वो बहुत अच्छे से नहीं हो पाता अगर वो नेंद की अवस्था में तो सही से नहीं कर पाएगा प्राप्त करता कि माध्यम से एप्रीचित होना यानि कि अब हमें नहीं पता कि जो अगला व्यक्ति वो किस माध्यम का यूज कर र लेकिन यहीं वीडियो अगर आप लैप्टॉप पे देखोगे तो इसकी जो आवाज वो थोड़ी सी कम आनी स्टार्ट हो जाएगी तो मुझे नहीं पता कि आप कहां पे देख रहे हैं तो यह भी प्रोब्लम होती है और दूसरी बात हम करते हैं जैसे मान के जलता है कि किसी व्यक्ति को हम कहें कि आपका इंट्रिव्यू लेना है या आप से कुछ बात करने और मैं उसको कहूं कि आपको स्काइप पे आना है ठीक है लेकिन अगला इसके बारे में नहीं जानता है तो इससे भी क्या होगा हमारा इससे कम्मुकेशन बैरियर उत्पन होगा और आगे देखर हम दोस्तों आगे हैं हमारा मानसिक अवरोधिया बाधाए मानसिक और साइकलोजिकल बैरियर किस तरह से हो सकते हैं अब दिखिए सर से पहला आता है व्यक्ति व्यक्ति विशेशस अंदर फ्रम और इसके अंदर क्या होता है देखिए हर जो इनसान है उसका किस चीज में उसकी आस्ता है किसमें वो ब्लीव करता है ये सभी चीजें भी निर्भर करती है किनी भी दो व्यक्तियों का संदर्व एक समान नहीं हो सकता समय के अनुशार पड़िगरती थे होता रहता है अब देखिए हम सोचते हैं कि इस व्यक्ति को यार बहुत नोलेज है जो है इंक्रिजमेंट ना हुआ हो तो ये व्यक्ति विशेश वाधाय भी हो सकती है और इसके अंदर क्या है आगे देखते हैं आतम छवी या सवत धारना अब देखिए कई वार हम किसी को कुछ चीज समझाने की कोशिश करते हैं जैसे अब एक छोटा सा एक्जामपल लेक जलते हैं अगर मैं किसी को कहूं भई भगवान नहीं होता चीक है लेकिन अगला व्यक्ति अगर ये मान के बैठावी भगवान होता है तो चाहिए उसे हम कितना भी समझाले कुछ भी कर ले वो मानने को त्यार नहीं होगा क्यूंकि उसने आतम छवी सवत धारना यानिकि ख दोस्तों अनुभाव चेतर फिल्ड ओफ एक्सपिरियंस अब देखे विज्ञान के चातर को साइद हिंदी साहित्ते की बाते अच्छी तरह से समझ में ना है ये बात भी है कि जिस वेक्ति को जिस चीज का ज्यादा ज्यादा एक्सपिरियंस है वो उसे चीज को बहुत जल अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों इसके अंदर हम बदाते हैं आपको संग्यानात्मक को हम ज्यान समंधी भी कह सकते हैं यदि हमारी सोच या ज्यान में कोई मतभेद हो तो उसको संग्यानात्मक मतभेद कहा जाता है ये भी हम कह सकते कि जो हमारी नोलेज है उसके हो अब जैसे हम मान के चलते हैं कि स्कूल कोलेज के अंदर आजकल रैगिंग है वो बंद कर दी गई है जो व्यक्ति उसके पक्स में होगा यानि कि जो चाहतावे रैगिंग होनी चाहिए तो उसको वह बात अच्छी नहीं लगेगी और जो व्यक्ति चाहेगा कि यह पहले इसका मतलब हम समझते अब देखी कई बार क्या है कि इनसान अपने बचाओ के लिए यानि कि अपने बचाओ के लिए डर जाता है उस टाइम उसका जो कमनिकेसन है वो डिफरेंस हो सकता है उसका जो फरक आ सकता है उसकी बातों में अब देखी इसके अंदर हम समझने इकोसिस करते हैं अब देखिए जैसे मान के चलते कि कलास के अंदर किसी ने कुछ चीज तोड़ दी और टीचर कलास के अंदर आए और एक सरीफ बच्चा है उसको उठा के पूछे हाँ बता किसी ने ये किया है तो वो हो सकता कि डुरते डुरते कहिए कि नहीं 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 मैंने नहीं किया मैंने नहीं किया तो वो बचाओ के लिए कर रहा है ऐसा लेकिन सर क्या सोचेंगे टीचर क्या सोचेगा ये तो ज्यादा अपनी तरफदारी कर रही है तो बहुत बचने की कोशिस कर रहा है तो हो सकता है ये काम इसी नहीं किया है तो वो क्या है क जब पुलिस के अंदर भी जाते हैं तो पुलिस को भी जब हम ज़्यादा जितनी ज़्यादा हम क्लैरिफिकेसन देंगे नहीं सर मैं तो नहीं था मैंने नहीं क्या यह है वो है तो हो सकता है कि पुलिस को हम पे ज्यादा सक होने लगे तो इसे हम कहते हैं यानि कि सक या फिर या बचाओ की मुद्रा भी हमारे में communication barrier हो सकती है आगे हम देखते हैं चाहिनातमक धारना अब यह देखें दोस्तों यह भी most important है क्योंकि इसमें से जून 2019 में से question आया है अब सबसे पहले इसे समझने की कोशिस करते हैं चाहिनातमक धारना selective perception क्या होती है यह एक तरह का पुर रों मानने ताओ कि भीरूध हो अब देखें इसके अंदर कि होता कि किसी व्यक्ति को लेकर हमारी पहले सी अवधाना बनिए होती यह सब्सक्राइब है अब जैसे कई बार कहते हैं जानों के इंदर या अफिर इंदर कोई teacher कहता कि वह जो लड़का है वह तो बहुत उनजर करने की कोसिश करते हैं कि इव द्र पहले ही अवधारणा बनी हुई है किसी स्टूडेंट को लेकर यह लड़का सही है यह यह लड़का गलत है तो वह अपनी अवधारणाओं के अनुसार ही result निकालने की कोशिस करते हैं यही अवधारना जो है communication barrier होती है और यह question दोस्तों अभी zone 2019 के अंदर आया है आप ध्यान में रखना और आगे दोस्तों आगे filtering अब देखिए filtering भी कुछ-कुछ ऐसा ही है अब देखिए filtering के अंदर क्या है कि कई चीजे जो हम अच्छा मानते कोई गलत मानते हैं जैसे हम बुक पढ़ते ना बुक पढ़ते उसके अंदर क्या करते हैं जल्दी जल्दी देखते यह चोड़ दिया यह चोड़ दिया यह चीज ठीक है यह कर लेते हैं यह चीज है यह ठीक है यह कर लेते हैं और ज्यादा तर हमारे पास भासा ही एवम सांस्कृतिक बाद है लिंगेश्टिक एंड कल्चुरल बेरियर अब इसके इंदर क्या होते है दोस्तों अब देखिए अर्थ संबल्धी आउधारना है अब इसके इंदर मैं आपको बताओं वर्तमान समय में अत्या धुनिक संचार माध्यम इमेल इफेक्स एप्रेंट एतियादी का यूज किया जाता है अब हम मान के चलते कि कोई इनसान है वो हो सकता है कि जो बोलने वाली भासा है फोन पर ज्यादा अच्छे से समझ पाए ठीक है लेकिन अगर उसे कोई चीज हम इमेल करेंगे तो हो सकता है वो अच्छे से ना समझे पर इस चीज को तो वो क्या होगा अर्थ समंधी अवरोध हो गया यानि कि वो दोगो साहता है कि उसे प्रेंगे और समझना चाहरा है उस अर्थ में हम उसे नहीं समझा रहे तो यह होगा और आगे दोस्तों हमारे पास ऊच्छ परशंग या निम्न परशंग हाई और लौ एक मिनिट रुको इसके इंदर क्या होता है दोस्तों यदि हम कोई बात करके लंबी चोड़ी भूमी का बांध है तो उसको संदर्ब कहते हैं इसका सबसे अच्छा उधान ये थोड़ा दूसरे देशों का उधान दिया है इसका मैं एक्जाम्पल समझाने की कौशिस करता हू कई लोग क्या होते की कोई बात बताने के लिए उसकी भूमी का बनाते हैं उसके बैक्राउंड के बारे में जिकर करते हैं उसमें एक्जाम्पल वगरा देते हैं ठीक है तो वो क्या है कि वो बात हमें बहुत अच्छे से समझ में आ जाते हैं लेकिन कई लोग ऐसे तो जो बिल्कुल डाइरेक्ट बात कहें देते हैं और वो हमें अच्छे से समझमन नहीं आती तो इसी हम कहते हैं उच परशंग या निमन परशंग हाई और लोग कंटेक्स्ट ठीक है तो यानि कि जो लोग भूमी का बना के बात करते हैं एक्जांपल दे के बात करते हैं तो वो आगे दोस्तों हमारे पास cross-cultural communication पार संस्कृतिक संचार अब इसके अंदर क्या होता है दोस्तों कि जब संचार में अलग-अलग संस्कृतिक प्रष्ट भूमी के से लोगों के समाद में क्या भिंताएं आय समानता हैं अब इसका मतलब क्या है दोस्तों जब हम मान के चलते कि संस्कृतिके लोग आ के एक दूसरे से बात करें अब हम मान के चलते हैं एक ऑगे गुज़राती व्यक्ति आ गया एक खडियानवी व्यक्ति यह लग्व यह तीनों के तीनों जब बात करेंगे तो अच्छे सी कम्मिनिकेट नहीं कर पाइंगे और दूसरी तरफ एक गुजराती और गुजराती जब गुजराती से बात करेगा तो बहुत अच्छे से कम्मिनिकेट कर पाएगा ठीक है इसी तरीके से जब बंगाली बंगाली से बात करेगा तो बहुत अच्छे से कम्मिनिकेशन हो पाएगा ठीक है तो उसे हम क्या कहेंग गाओं के जो लोग होए तो वो पंजाबी के अंदर बात करेंगे लेकिन वो चिज़ हमें समय में नहीं आएगी तो उसे हम क्या करेंगे भासा का अलप ग्यान होना ठीक है तो यह क्या होगा अंसुफिसियंट नॉलिज ओफ नॉलिज लेंग्विज तो इसे हम क्या कहेंगे दोस्तों भासा का अलप ग्यान होना यानि कि भासाई अब रोध हम इसे कहेंगे आगे दोस्तों सांस्कृतिक भिंताए कल्चरल डिफेंस अब ये बात भी मैंने आपको बताईए अब देखे के अंदर जो दिवाली वो किसी ओर पर किसे बनाते हो तो इनके अंदर भी ये सांस्कृतिक मुल्य मानने ताइज जो है वो भी अलग-अलग हो सकते हैं इसी बेस पे भी जो कमिकेसन है वो डिफ्रेंस हो सकता है अब हम मान के चलते हैं कि गुजरात का कोई व्यक्ति यहां पर आजाये और हम दिपावली बना रहे हैं और वो हमें देखे कि अर्यार यार यह तो गलत तरीक इसे बना रहे हैं और वो हमें समझाना चाहें और हम उसे करने की कोशिस करें तो यह सबी जो बैरियर उत्पन हुआ ये किस तरह से हुआ सांस्कृतिक भिंता के कार्ण ये उत्पन हुआ आगे है तकनिकी भासा का ग्यान नय होना अब इसे भी हम इसे कहेंगे कि टेक्निकल नॉलेज की हम बात इसे कह सकते हैं अब देखिए टेक्निकल चीज के अंदर हम किसी को सी लैंग्विज समझाए है एच्टेमल समझाए हैं कि वैब वैब डेवलेक्मेंट वगरा कुछ समझाए तो उनकी वो टेक्निकल भासा हो सकती है लेकिन दूसरे व्यक्ति को जैसे हम समझाना चाहा रहे हैं कि वैब साइट कैसे बनती है अब जैसे मैं आप लोगों को समझाने लगो कि वैब साइट कैसे बनती है उसके अंदर एच्टेमल का यूज करते हैं code यूज़ किया जाता है CCS यूज़ किया जाता तो आप लोगों को वो अच्छे से समझ में नहीं आएगी क्योंकि आप लोगों को technical knowledge की जानकर नहीं है ज्यादा तर दोस्तों को तो इसी हम क्या कहेंगे technical barrier कहेंगे ठीक है तो दोस्तों ये थे आज के हमारे मुख्य रूप से communication barrier और इन में से काफी तरह की question आ चुके है और एक चीज़ और दोस्तों एक चीज़ यहाँ पर मैं add करनी भूल गया मैं बता देता हूं जो भासा के दवारा जो हमारा communication barrier होता है उसे हम entropy कहा जाता है ये question पहले आया था यह इसमें मैं लिखना भूल गया यानि कि भासा के दवारा जो communication barrier उत्पन होता है उसे and tropical barrier कहते हैं और evening की जो वीडियो होगी दोस्तों उसके दर हम इसी से related question include करेंगे तो उसमें देखना दोस्तों आपकी किस तरह से question repeat होते हैं और दोस्तों अगर आपको हमारी वीडियो लगी तो इस वीडियो को like जरूर कीजिए दोस्तों और comment भी किया करें ताकि हमें पता स है कि आपको हमारी जो वीडियो कितनी अच्छी लग रही है या बुरी लग रही है कैसी वी लग रही आपके जो भी विचारा वह हमें बताएं और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेज ताके आप हमारी अनुवाली वीडियोज को साली से देख सके थैंक्यू दोस्तों